बढ़ेंगे अगली खबर की ओर, जहां आपको बता दें कि खबर Lakhimpur खीरी से आप तक खबर पहुंचा रहे, जहां पर प्रभात गुप्ता हत्याकांड MP MLA court में आज सुनवाई का अहम दिन। केंद्रीय गृह राज्य मंत्री अजय मिश्र टेनी पर सुनवाई, MP MLA court करेगा 22 साल पुराने हत्याकांड की सुनवाई। तो आपको बता दें कि अजय मिश्र टेनी पर छात्र नेता प्रभात गुप्ता की हत्या का आरोप लगा था, जिसको लेकर आपको बता दें कि आज सुनवाई होनी है। हाई कोर्ट के MP MLA court में आज सुनवाई। प्रभात गुप्ता के भाई राजीव गुप्ता की तरफ से आज ये सुनवाई होगी। आपको बता दें कि हाई कोर्ट के MP MLA court में आज ये अंतिम सुनवाई होनी है। प्रभात गुप्ता के भाई राजीव गुप्ता कर रहे हैं मामले की पैरवी। आपको बता दें किसानों की हत्या के मामले में आशीष मिश्रा की हो रही सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई। पिता पुत्र दोनों एक ही दिन में कानून के निशाने पर। अजय मिश्र टेनी के परिवार के लिए है आज अहम दिन। बढ़ सकती है अजय मिश्र परिवार की मुश्किलें। तो आप तक हम खबर पहुंचा रहे हैं Lakhimpur खीरी से, जहां पर आपको बता दें कि प्रभात गुप्ता हत्याकांड का ये मामला सामने आया, जहां पर आज प्रभात गुप्ता हत्याकांड पर सुनवाई होनी है। आपको बता दें कि MP MLA court में आज ये सुनवाई होगी, जहां पर केंद्रीय गृह राज्य मंत्री अजय मिश्र टेनी पर आज इस मामले को लेकर, प्रभात गुप्ता हत्याकांड को लेकर सुनवाई होगी। 22 साल पुराने ये हत्याकांड का आरोपी जहां पर जिस पर आज सुनवाई होगी अजय मिश्र टेनी पर, जहां पर प्रभात गुप्ता के हत्या का आरोप है अजय मिश्र टेनी पर। आपको बता दें कि आज ये अंतिम सुनवाई है। प्रभात गुप्ता के भाई राजीव गुप्ता कर रहे हैं मामले की पैरवी, जहां पर आपको बता दें कि अजय मिश्र टेनी पर हत्या का आरोप लगा था, जिसको आज ये सुनवाई होनी है। इसी के साथ ही आपको बता दें कि किसानों की हत्या के मामले में अजय मिश्र टेनी के बेटे आशीष मिश्र जो आरोपी हैं, उन पर भी आज सुनवाई हो रही है। तो आपको बता दें इस पर हमारे साथ संवाददाता आमिर रजा हमारे साथ जुड़े हुए हैं। आमिर, आज जो ये मामला सामने आ रहा है, जहां पर आज सुनवाई होनी है अजय मिश्र टेनी पर भी और उनके बेटे आशीष मिश्र पर भी, इसको लेकर क्या जानकारी है?
देखिए, आपको बता जो सुनवाई है MP MLA court Lucknow में, वो 22 साल पुराना मामला है। जब प्रभात गुप्ता एक जो छात्र नेता हुआ करते थे यूनिवर्सिटी का, उनका तिकुनिया में दिन दहाड़े मर्डर हो जाता है। उस हत्या में जो आशीष मिश्रा के पिता है केंद्रीय गृह राज्य मंत्री अजय मिश्र टेनी, वो नाम थे। उस मामले में बीच में कोर्ट में इस मामले को दबा दिया गया था, लेकिन अभी जब उनके प्रभात गुप्ता के भाई द्वारा पैरवी की जा रही है, सरकार ने इस मामले को संज्ञान लिया, फिर सुप्रीम कोर्ट से एक आदेश आया कि इस पर तत्काल सुनवाई हो। आज जो तय की डेट है वो 10 नवंबर को आज MP-MLA court Lucknow में इस मामले की अंतिम सुनवाई होगी, क्योंकि इस मामले में लगातार जो अजय मिश्र टेनी है इस मामले की सुनवाई कभी लखनऊ से इलाहाबाद, इलाहाबाद से लखनऊ, लखनऊ से सुप्रीम कोर्ट, इस तरीके से इधर से उधर घुमा रहे थे ताकि इस मामले को लंबा खींचा जा सके। लेकिन जिस तरीके से सुप्रीम कोर्ट ने एक सख्त आदेश किया है कि आज इस मामले में सुनवाई होना है, अंतिम सुनवाई होना है, उसके बाद क्या फैसला होता है तो कल की बात है, लेकिन आज इस मामले ये अहम दिन है अजय मिश्र टेनी के लिए।
जी, और अजय मिश्र टेनी की जो ये जो आज सुनवाई होने वाली है, अगर ये सुनवाई उनके बाद उनके विपक्ष में होती है तो किस तरीके से आगे की कार्रवाई देखी जाएगी?
बहुत अहम मामला यह है कि केंद्रीय गृह राज्य मंत्री के जैसे पद पे है और जिस तरीके से इसकी सुनवाई हुई है तो कहीं ना कहीं बीजेपी ने क्या क्या फैसला होगा ये तो अलग की बात है, लेकिन जिस तरीके से अजय मिश्र टेनी का नाम इस हत्याकांड में उभर कर आया, उसके बाद लगातार भारतीय जनता पार्टी अजय मिश्र टेनी से हल्का हाथ खींचती हुई दिखाई दे रही है। यही वजह है कि जो 40 स्टार प्रचारकों की सूची थी, जो उनके गृह जनपद में चुनाव हो रहा था, वहां से उनका नाम नहीं शामिल किया गया था। उसके बाद जाहिर सी बात है अगर इन पर कोई कार्रवाई होती तो इतना अहम पद एक आरोपी के खिलाफ अगर पास है तो वो कहीं ना कहीं खतरे में जरूर पड़ता दिखाई देगा, क्योंकि लगातार किसानों ने जो हत्याकांड, तिकुनिया हत्याकांड, जिसमें इनके पुत्र आशीष मिश्रा नेम्ड है, 3 अक्टूबर 2021 में जो घटना हुई थी, उस घटना के वक्त भी लगातार विपक्ष इस बात की मांग कर रहा था केंद्रीय गृह राज्य मंत्री जैसा पद है, इनसे इस पद को लिया जाए, उस मामले में सुनवाई नहीं हो रही, पक्षपात हो रहा। तो जाहिर सी बात है जब इतने आरोप इनके खिलाफ लगे हैं तो ये अगर कहीं इस मामले में दोषी होते हैं तो जरूर बीजेपी कार्रवाई करेगी और इनका 22 साल पुराने इस मामले में इनके लिए मुश्किलें खड़ी हो जाएंगी।
जी आमिर, अगर ये अहम जानकारी देने के लिए आपको बहुत बहुत शुक्रिया आमिर। तो आपको बता दें कि ये आप तक खबर पहुंचा रहे हैं जहां पर Lakhimpur खीरी से खबर हमने आप तक पहुंचाई, जहां पर प्रभात गुप्ता हत्याकांड को लेकर ये 22 साल पुराना मामला है, जहां पर MP-MLA court में आज सुनवाई का अहम दिन, जहां पर केंद्रीय गृह राज्य मंत्री अजय मिश्र टेनी पर आज होनी है सुनवाई।